यार मुझे ना समझ में नहीं आ रहा है कि इस फिल्म के बारे मैं क्या कहूँ देखो मेजर फिल्म बहुत पहले रिलीज हो जानी चाहिए थी कुछ ना कुछ रीजन से उसकी रिलीज डेट टलती रही पर नाओ इस रनिंग इन आल ओवर इंडिया तेलुगू में भी और साइमल्टेनियसली हिंदी में भी तो वेल हलो मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी 26 गैरा के हमले के बारे में सिर्फ इंडिया ही नहीं पूरी दुनिया जानती है पर ये फिल्म बस उस दर्दनाक इवेंट के बारे में नहीं है वो सब तो आपको लास्ट में देखने को मिलेगा बट ये मुवी एक्चुली बेस्ट है शहिद संदिप उन्नी कृष्णन के लाइफ पर उनकी परसनल और फैमिली बैग्राउंड पर उनकी लाइफ जर्नी पर या एक शब्द में कहें तो ये फिल्म उनकी एक बायोपिक है जिसमें हैपी मोमेंट्स है, सैड मोमेंट्स भी है और प्राउड मोमेंट्स भी है लिटरली पूरी मूवी खतम हो जाने के बाद ना आप थियेटर के बाहर एक प्राउड इंडियन बनकर निकलोगे सच में, ये स्टोरी सिर्फ उन शहीदों के बारे में नहीं है जिन्होंने अपनी जान भारत माता के नाम पर नियोचावर कर दी पर ये फिल्म उन आसपेक्स पर भी फोकस करती है जहां उन शहीद जवानों के फैमिली इनवाल्वड है लिटरली संदिप उन्नी कृष्णन के पैरेंट्स के रोल में दोनों आक्टर्स ने ला जवाब काम किया है और उन सभी शहीद भाईयों के माबाप का दर्द और एक शहीद बेटे का पैरेंट्स होने की प्राउट फीलिंग्स उन्होंने बखु भी अपने एक्टिंग के थ्रू आम जनता तक पहुँचाई है अगर आप बस ये सोचकर थेटर में जाना चाहते हो कि इसमें 26 गैरा से ही रिलेटेट स्टोरी दिखाई जाएगी तो नहीं अगर आप उस इवेंट के बारे में उसके रियालिटी के बारे में और भी डीपली स्टडी करना चाहते हो और जानना चाहते हो कि उस दिन exactly क्या और कैसे हुआ था तो मैं रेकमेंड करूंगा आपको उसी भायानक हादसे पर आधारित ये बुक समरी जो अवेलेबल है ओन कुकु एफेम वो भी हिंदी में क्योंकि ये इंडिया का लीडिंग आउडियो बुक प्लाटफॉर्म है 4.5 प्लस की रेटिंग्स के साथ जिसमें है हजार घंटे से भी जादा का क्रियेटिव कॉंटेंट और नॉन फिक्शन आउडियो बुक्स की जिसमें मोटिवेशनल, कॉमेडी, क्राइम, ठ्रिलर और सस्पेंस पर बेस्ट आउडियो बुक्स भी है वो भी हिंदी, मराथी, इंग्लिश और धेर सारी अधर रिजनल लैंग्वेजेस में और ये सबसे इजियेस्ट वे है अपने नॉलेज को पॉजिटिव वे में ट्र पूरे मूवी में सबसे अच्छी एक्टिंग प्रकाश राज और रेवती जी की ही थी और प्रकाश जी का वो लास्ट स्पीच आपको ना अंदर से तोड भी देगा और आपका सीना भी चौड़ा कर देगा जिसका ग्लिम्स आपने ट्रेलर में भी सुना होगा मैं दाद द जेना चाहूंगा मेकर्स के confidence की के उन्हें अपने बनाये हुए इस फिल्म पर इतना भरोसा था के उन्होंने pre-release screening रखी वो भी public के लिए ना की पत्रकार ना news channel ना critics के लिए सीधा openly public के लिए जिसमें कुछ एक जगा तो फिल्म के hero खुद गये थे और movie देखने के बाद सम जो थोड़ा सा टाइम दिया गया है जो थोड़ा slow feel हो सकता है पर वो story को build up करने के लिए बहुत जरूरी था और अधिवीशेश के character का development ही starting से ऐसा किया गया है कि उस character के साथ आप आराम से emotionally attached हो जाते हो आप चाहे उनका बचपन हो या जवानी में उनकी love story हो या उनकी training का session हो तो ये सब film के first half में है और first half तक आप पूरी तरह से इस film के character से जुड़ जाओंगे शहिद major sandeep से जुड की तरह अपना बना लिया है ऐसा लगता ही नहीं कि कोई actor है जो वो role play कर रहा हो बस ऐसा लगता है कि एक देश पर मर मिटने की ताकत रखने वाला जवान सामने खड़ा हो और क्योंकि film में सोनी वालों का involvement है और शक्तिमान फिल्म भी सोनी वाले ही बना रहे है तो शायद अ देखने के बाद आप totally satisfied feel करोगे के हाँ यार यह हुई ना बात वैसे इसमें एक दो kissing scenes है बट चलता है बाकि देखो बोलने के लिए तो बहुत सारी बाते है बट मैं चाहूंगा कि आप अपने पूरी family के साथ जाओ और इस film को feel करो ना ही सिर्फ देखो और enjoy करो उसे feel करो अब बात रही इस film को stars देने की अगर दिल से बोलो ना तो ये movie शहीदों को समर्पित है और जो खुद आसमान में तारे बनकर चमक रहे है ना उनको ratings के इन मामुली तारों से कोई फरक नहीं पड़ेगा बस जाए और इसे देख डालिए और हाँ 26.11 की original story description की link से कोको FM बाली बिल के दोएं पुद के चार आए.